दोस्तों, आप लोगों के मन में यह डाउट बना हुआ है कि भाई मुझे ये बताओ कि हम Google Assistant Voice Ki Awaz Me जो है video Banate Hai, video एडिट करते हैं, तो क्या हमारा Channel Monetize होगा या नहीं होगा। दोस्तों, आप लोग क्या करते हो कि किसी भी टेक्स्ट को लिख लेते हो, किसी भी वेबसाइट पर जाकर आप उस टेक्स्ट को, उस टाइटल को या फिर जो आपने लिखा हुआ है उसको आप उसमें जो है डाल देते हो। डालने के बाद जो है वह टेक्स्ट वॉइस में कन्वर्ट हो जाता है गूगल असिस्टेंट की आवाज़ में। यदि दोस्तों आप ऐसा करते हो, Google assistant voice editing अपनी वीडियो में करते हो, तो आपका Channel Monetize होगा या नहीं होगा। दोस्तों अभी से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि दोस्तों फिर आप वीडियो देखने में मस्त हो जाओगे और लाइक और सब्सक्राइब करना भूल जाओगे। तो दोस्तों हम आपको बता दें, यदि आप ऐसा कर रहे हो, आप किसी भी टेक्स्ट को लिख कर या किसी भी सिस्टम को लिख कर आप क्या कर रहे हो, किसी वेबसाइट पर जाकर उसको पेस्ट कर देते हो और वह क्या करता है कि आपके उस टाइटल या किसी भी सिस्टम को जो है अपनी आवाज़ दे देता है। गूगल असिस्टेंट की जो है आवाज़ उसे मिल जाती है, गूगल की तरह बिल्कुल बोलने लगता है और आप क्या करते हो उसको जो है अपनी वीडियो में यूज कर लेते हो। तो दोस्तों आपका Channel Monetize नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों यदि आप यही आवाज़ सेम वीडियो में लगाओगे, हर एक वीडियो में यही आवाज़ लगाओगे, तो दोस्तों क्या होगा, आपकी एक ही आवाज़ सभी वीडियो में डली हुई है। दोस्तों आपको इससे रेपिटेटिव कंटेंट मिल सकता है और आपका जो चैनल है मोनेटाइज नहीं होगा। यदि दोस्तों आप एक आधी वीडियो में यूज कर लोगे या फिर बीच बीच में कहीं यूज कर लोगे तो शायद आपका Channel Monetize हो जाए। दोस्तों आपको ऐसा नहीं करना है, आपको किसी भी टेक्स्ट को किसी भी वेबसाइट पर जाकर Google Assistant Voice Ki Awaz जो है आपको वीडियो में नहीं डालनी है। यदि दोस्तों आप ऐसा करोगे और अपनी सभी वीडियो में जो है एक ही आवाज़ को डाल दोगे तो आपका जो Channel Monetize नहीं होगा। आप लोग ऐसा ना करें। आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग जो वीडियो बनाते हैं या कुछ ऐसी तरीके की वीडियो बनाते हैं जिसमें आप आवाज़ देते हैं, तो दोस्तों आप उसमें वॉइस ओवर कर दीजिए। यदि आप वॉइस ओवर कर देंगे तो आपका Channel Monetize हो जाएगा। यदि दोस्तों आप ऐसा करेंगे कि टेक्स्ट को लिखकर किसी वेबसाइट पर जाकर आप क्या करेंगे, उसको गूगल असिस्टेंट की आवाज़ में कन्वर्ट करेंगे, फिर दोस्तों आप अपनी वीडियो में यूज करेंगे और सभी वीडियो में आप ऐसा करेंगे तो आपका Channel Monetize नहीं होगा। आपको रेपिटेटिव कंटेंट करके जो है यूट्यूब की तरफ से मिल सकता है। दोस्तों आप समझ गए होंगे कि आप Google Assistant Voice Ki Awaz Me video Banate हो तो आपका Channel Monetize होगा या नहीं होगा। यदि अभी भी आपके मन में इस टॉपिक से जुड़ा हुआ कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो।